Hello friends, good morning. मैं राहुल रंजन STUDY INDIA ADDA के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप लोग पता है, चैनल पे आपको लगातार क्लासेज रेलवे, एसएससी और स्टेट लेवल का एग्जाम का क्लास चलते रहता है दोस्तों। साथ ही साथ आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण जो भी नोटिफिकेशन होते हैं उसको मैं भी आप लोगों के सामने जो है डिस्प्ले करता हूँ, प्रोवाइड करता हूँ। तो दोस्तों, आज जो है बहुत ही महत्वपूर्ण आपको isro का वैकेंसी आया हुआ है दोस्तों। और ये वैकेंसी आप लोग को बता दें कि ये ग्रुप ए बी सी तीनों ग्रुप के लिए आया है दोस्तों, ठीक है। ISRO S S C, S S C कहने का मतलब हो गया स्पेस एप्लीकेशन सेंटर, ठीक है। S S, S A C का मतलब ये दसवां पे है, I T I degree और डिप्लोमा, ठीक है। बीटेक और डिप्लोमा और आईटीआई वालों के लिए और टेंथ वालों के लिए सभी के लिए है। साथ ही साथ सबसे बड़ी बात कि इस फॉर्म को भरने के लिए आपको कोई चार्ज पे नहीं करना पड़ेगा, नो एप्लीकेशन फी है दोस्तों, ठीक है। चलिए इसके बारे में हम लोग डिटेल्स देखेंगे। उसके, उससे पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है कि सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। जो स्टूडेंट अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पल पल का नोटिफिकेशन 100% रियल नोटिफिकेशन आपको बताया जाता है, ठीक है। और आपको STUDY INDIA ADDA dot com में जो वेबसाइट है, यहाँ पे आपको फ्री में क्लास का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। देख सकते हैं हम लोग recruitment dot S A C dot government dot in, जो कि isro का दोस्तों ये, अ, स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का जो है यहाँ पे, अ, वेबसाइट है, यहाँ पे आ चुके हैं। देख सकते हैं यहाँ पे, यहीं से आपको इसी वेबसाइट के माध्यम से एप्लीकेशन को ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा, एप्लीकेशन प्रिंट भी करना पड़ेगा, स्टेटस भी यहाँ से चेक कर सकते हैं, ठीक है। ये व्यू एडवर्टाइजमेंट पर क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीका से एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड होगा दोस्तों। इस एडवर्टाइजमेंट को हम लोग देखते हैं क्या क्या इसमें कौन से पोस्ट की, कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल है, क्या इसका जो है सैलरी वगैरह होने वाली है, एग्जाम प्रोसेस क्या है, सारा चीज देखेंगे। बस वीडियो को टिल लास्ट तक जरूर देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तभी समझ में आएगा। सबसे पहले कि ऑनलाइन रिक्रूटमेंट पोर्टल जो होगा दोस्तों 14/3 से शुरू हो गया है फॉर्म भराना, जो कि ये रहेगा 3-4 तक। कहने का मतलब आपको 3-4 तक आपको जो है यहाँ पे, अ, लास्ट डेट है फॉर्म को भरने के लिए, जो कि space application centre S S C invite online application for following post. कौन कौन से पोस्ट है, इस बहुत से पोस्ट है दोस्तों, पूरा लंबा यहाँ इसका नोटिफिकेशन है, सारा चीज हम लोग देखने वाले हैं पूरा डिटेल्स में। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले पो-, पहला पोस्ट मैं आपको बता रहा हूँ जो कि है इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए। कौन सा, ये सबसे पहले हम लोग जिक्र कर रहे हैं ग्रुप ए वाले का, ठीक है, जो कि बीटेक ये सब एलिजिबल है, ग्रुप बी डिप्लोमा ये सब है, टेंथ और आईटीआई वालों भी है सीडी में। तो ए हम लोग देखते हैं जो कि यहाँ पे दोस्तों साइंटिस्ट isro का है दोस्तों, जो कि इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच वाले हैं, ठीक है। इसमें कौन कौन ब्रांच आते हैं, पोस्ट ये है, इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करते हैं, दो वैकेंसी है दोस्तों। क्वालिफिकेशन यहाँ पे क्या खोज रहा है इसमें, इलेक्ट्रॉनिक्स से होना चाहिए स्टूडेंट, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन से होना चाहिए, या power electronics, V L S I design, micro electronics embedded, ये सभी जो है आपको एसेंशियल क्वालिफिकेशन इसमें खोज रहा है। और यहाँ पे जो आपको जो खोज रहा है वो चीज़ को, ये सभी में आपको दोस्तों बीटेक होना चाहिए। बीटेक से अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स से हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन है, इलेक्ट्रॉनिक्स से इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स से सभी जो है इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। मिनिमम यहाँ पे रखा गया है 65%, ठीक है, यहाँ से भर सकते हैं। अगला हम लोग देखते हैं इस पोस्ट के लिए और भी क्या है, एमटेक वाले भर सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे दे रखा है। और हाँ, न्यूनतम और भी यहाँ पे देख सकते हैं M E M tech in electronics, electronics communication, ये सही ब्रांच है जो आपको दिख रहा है, ये पूरा ब्रांच वाले अगर आप लोग हैं 65% नहीं 60%, ठीक है, ध्यान से देखिएगा 60%। पहले जो था दोस्तों कुछ इस तरीका से इसका क्वालिफिकेशन रखा जाता था, पूर्व आवश्यकताएं ऐसे होती थी, लेकिन अभी जो है एसेंशियल में ये अनिवार्य कर दिया गया है, ठीक है। पहले कुछ इस तरीका से यानी पैंसठ परसेंट खोजा जाता था, लेकिन अब 60% यहाँ पे खोजा जा रहा है इस फॉर्म को भरने के लिए। या M E M, M, M tech वगैरह electronics, electronics communication, electrical electronics, ये सभी से अगर वी एल एस, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, ये सब में से किसी भी ब्रांच से आपने जो है एम टेक किया है तो इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे मैं बता दूं कि यहाँ पे मिनिमम 2 ईयर का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होना चाहिए after acquiring degree of M E M tech as a, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको आपके लिए बेहतर होगा कि आपको प्रेफरेंस भी वहाँ पे मिलने वाली है, ठीक है। अगला पोस्ट है दोस्तों, ये है साइंटिस्ट फिजिक्स का, ठीक है। इसमें एक पोस्ट है, न्यूनतम औसत जो रखा गया है वो पैंसठ परसेंट अंक के साथ जो होना चाहिए फिजिक्स में फर्स्ट क्लास एमएससी फिजिक्स होना चाहिए दोस्तों, और यहाँ पे 65% मिनिमम होना चाहिए, अगर सीजीपीए है तो 6.84 होना चाहिए। अगला पोस्ट है, ये, ये साइड जो दिख रहा है दोस्तों, पहले इस पोस्ट के लिए जो एलिजिबिलिटी रखा जाता था, लेकिन अब जो है कुछ कम कर दिया, देख सकते हैं पैंसठ से 60 कर दिया है, यानी कुछ कम परसेंटेज यहाँ पे कर रखा है। तीसरा पोस्ट है आपको वैज्ञानिक साइंटिस्ट यहाँ पे कंप्यूटर वालों के लिए, यहाँ पे आपको रखा गया है M E M tech in computer science, computer engineering, computer science engineering, information communication technology जो कि आईसीटी ब्रांच होता है, ये सभी जो है फर्स्ट क्लास आप लोगों को इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, ये सभी में आपको होना चाहिए आपको विथ 60% मिनिमम। अगला है दोस्तों वैज्ञानिक अभियंता, ये भी है साइंटिस्ट का ही है आपको कंप्यूटर से, जो कि इसका भी एक पोस्ट है। इसके लिए भी आपको M E M tech computer science में होना चाहिए, या फिर यहाँ पे computer science and engineering, information technology, ICT, ये सब ब्रांच से मिनिमम 60% होना चाहिए। अगला पोस्ट है पांचवा नंबर पोस्ट जो कि साइंटिस्ट इलेक्ट्रॉनिक्स का है, इसका टोटल 7 पोस्ट है। इसके लिए भी आपको M E M tech in electronics, electronics communication, electronics and electrical engineering, ICT, स्पेशलाइजेशन इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन ये सब होना चाहिए, V L S I minimum sixty percent. अगला है दोस्तों सिक्स नंबर जो कि सिक्स नंबर पोस्ट जो कि ये भी साइंटिस्ट का है, ग्रुप ए का मैं पहले जिक्र कर रहा हूँ। इसके लिए भी छः सीट है और इसके लिए भी एम ई एम टेक होना चाहिए दोस्तों, एम टेक डिग्री होना चाहिए और स्पेशलाइजेशन इसके लिए रखा गया structural analysis, CAD, C A E and industrial safety, ये सभी से जितना ब्रांच ये सभी दिख रहा है ये सभी से मिनिमम आपको सिक्सटी परसेंट जो है किसी एक में होना चाहिए, तो आप इस फॉर्म को बेशक अप्लाई कर सकते हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आपको जो पोस्ट है अभी भी अभी जो है स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग का है, यहाँ पे पोस्ट एक पोस्ट है, इसमें भी एमटेक होना चाहिए इंजीनियरिंग सिविल इंजीनियरिंग से, या फिर यहाँ पे structural engineering with minimum sixty percent रखा गया है। अगला पोस्ट जो कि है दोस्तों इलेक्ट्रिकल ब्रांच का, तो इलेक्ट्रिकल ब्रांच का भी एमटेक पोस्ट होना चाहिए, फर्स्ट डिग्री सिक्सटी परसेंट मिनिमम होना चाहिए। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे ग्रुप बी का। ग्रुप बी का जो यहाँ पे रखा गया है दोस्तों वो है Technical Assistant इलेक्ट्रॉनिक्स का। Technical Assistant इलेक्ट्रॉनिक्स का पहला एक पोस्ट है, इसमें आपको डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स का, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन का फर्स्ट क्लास से होना चाहिए। अगला पोस्ट है Technical Assistant mechanical का, इसके लिए भी एक पोस्ट है, इसमें भी आपको डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग से फर्स्ट क्लास होना चाहिए। अगला है Technical Assistant सिविल का, इसके लिए भी आपको सिविल से फर्स्ट क्लास होना चाहिए डिप्लोमा। अगला है दोस्तों Technical Assistant इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल का भी एक सीट है, इसके लिए फर्स्ट डिग्री होना चाहिए, फर्स्ट क्लास यानी डिप्लोमा में। अगला हम लोग देखते हैं ग्रुप सी वाले पोस्ट, जो कि यहाँ पे Technician बी का फीटर ट्रेड का छह पोस्ट है दोस्तों, कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। इसमें matric, SLC, tenth class plus ITI, इसमें फीटर से आईटीआई होना चाहिए, टेंथ प्लस फीटर से आईटीआई होना चाहिए। अगला है यहाँ पे Technician बी ए मैकेनिस्ट का है दोस्तों, इसके लिए भी टोटल दो सीट है, जिसमें आपको मैट्रिक प्लस मैकेनिस्ट से आईटीआई होना चाहिए। अगला है टेक्नीशियन इलेक्ट्रॉनिक्स का, इसके लिए सात पोस्ट है, इसमें भी आपको मैट्रिक से होना चाहिए, साथ ही साथ mechanic radio and TV electronics से आपको आईटीआई भी होना चाहिए। अगला पोस्ट है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इसके लिए दो पोस्ट है, जिसमें भी आपको मैट्रिक होना चाहिए, साथ ही साथ information technology, information and communication technology system, ये सभी में से कोई एक होना चाहिए। अगला जो है दोस्तों प्लम्बर का है टेक्नीशियन, जो कि इसके लिए एक बैकलॉग वैकेंसी है, जो कि मैट्रिक प्लस आपको प्लम्बर से आईटीआई होना चाहिए, ठीक है, ये सभी कंपलसरी है जो इस पोस्ट के लिए। अगला है टेक्नीशियन बी कारपेंटर का, कारपेंटर के लिए एक सीट है, जो कि यहाँ पे मैट्रिक प्लस कारपेंटर से आपको आईटीआई होना चाहिए। अगला है इलेक्ट्रीशियन, इसके लिए एक सीट है, मैट्रिक प्लस आपको इलेक्ट्रीशियन से आईटीआई होना चाहिए। अगला है ड्राफ्टमैन बी मैकेनिकल का है दोस्तों, जो कि तीन पोस्ट है, इसमें आपको मैट्रिक प्लस ड्राफ्टमैन से मैकेनिकल डिग्री होना चाहिए, ठीक है। अगला है Technician बी, इसके लिए एक पोस्ट है जो कि matric plus lab assistant chemical plant या अटेंडेंट ऑपरेटर केमिकल से आपको आईटीआई होना चाहिए, ठीक है। एक से यहाँ पे आपको ये उतना कंपलसरी नहीं है, मेन मेन पॉइंट है वो चीज़ को मैं देख लेता हूँ। पोस्ट वन के लिए जो है दोस्तों यहाँ पे अच्छा खासा बेनिफिट होने वाला है, यानी सड़सठ हजार सात सौ से दो लाख आठ हजार सात सौ तक इसका सैलरी होने वाला है पोस्ट वन का, ठीक है। मैं सभी पोस्ट का जिक्र कर दिया हूँ। पोस्ट दो से आठ तक छप्पन हजार एक सौ से एक लाख सतहत्तर हजार पाँच सौ तक इसका सैलरी होने वाला है। पोस्ट नौ से बारह तक चौवालीस हजार नौ सौ से एक लाख बयालीस हजार चार सौ होने वाला है। पोस्ट तेरह से इक्कीस जो कि आईटीआई वाले पोस्ट है, इसमें इक्कीस हजार सात सौ से उनहत्तर हजार एक सौ तक इसमें जो है सैलरी आपको मिलने वाला है। प्लस में जितना भी गवर्नमेंट सेक्टर का जो कैंटीन फैसिलिटी, छुट्टी, ये सभी जो है मकान निर्माण के लिए बीमा, ये सभी जो है हर चीज़ जो है facility, H R A, T A D, ये सभी जो है यहाँ पे मिलने वाली है इस पोस्ट के लिए, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं उम्र का भी जो गवर्नमेंट सेक्टर से जितना आपको छूट मिलता है वो आपको यहाँ पे रखा गया है। पोस्ट वन के लिए दोस्तों मैं ऑलरेडी बताया था कि उसके लिए अनुभव खोजा है, यानी दो वर्ष का मिनिमम यहाँ पे जो है एमटेक, एमई या एमटेक के साथ में आपको जो होना चाहिए एक्सपीरियंस होना चाहिए। पोस्ट दो से आठ तक के लिए ऐसा कुछ नहीं रखा गया है, ठीक है। अब हम लोग और भी देख लेते हैं और क्या महत्वपूर्ण यहाँ पे आप लोगों के लिए जो है इसका सिलेक्शन प्रोसीजर सबसे पहले देखना जरूरी है। एक से आठ तक के लिए दोस्तों यदि कुछ समय बाद निर्णय लिया जाता है कि मार्क स्क्रीनिंग उद्देश्य या रिटर्न टेस्ट में भी कंडक्टेड वन और मोर पोस्ट, कहने का मतलब वहाँ पे आपको रिटन टेस्ट होगा दोस्तों, उसी के बेसिस पे आपको यहाँ पे सिलेक्शन होगा पोस्ट वन से आठ तक के लिए। नौ से इक्कीस तक के लिए जो होगा इसके लिए टू लेवल रिक्रूटमेंट प्रोसेस होगा, जिसमें एक रिटन टेस्ट और दूसरा स्किल टेस्ट होने वाला है, ठीक है। स्किल टेस्ट और रिटन टेस्ट होगा दोस्तों, और ये सभी को जो है आपको एग्जाम कहाँ देना पड़ेगा वो चीज को भी हम लोग देख लेते हैं। The written test will be conducted only screened in candidate सात छः, जो कि सात छः दो हजार बीस को आपको एग्जाम होगा संडे को, जो कि अहमदाबाद सिटी में होगा, ठीक है। अहमदाबाद सिटी में रिटन टेस्ट होगा, इसके लिए आपको एडमिट कार्ड जो है जारी किया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट से, वहां से एडमिट कार्ड आप आसानी से डाउनलोड करके जो है एग्जाम को दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं किसी भी पद के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं है, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। इसका आवेदन फॉर्म जो चालू हो गया है वो चौदह तीन दो हजार बीस से, यानी चौदह तारीख से तीन चार दो हजार बीस तक जो है आप फॉर्म भर सकते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट रहा दोस्तों, इस वेबसाइट को नोट डाउन कर लीजिए, या फिर ये जो वेबसाइट है इस वेबसाइट के माध्यम से आपको जो है ऑनलाइन फॉर्म को भर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। ये दोनों वेबसाइट के माध्यम से।
आप किसी एक, ये दोनों में से किसी एक वेबसाइट के माध्यम से आप जो है फॉर्म को भर सकते हैं। फॉर्म भराना स्टार्ट हो गया चौदह तारीख से और जो है ये लास्ट डेट है वो तीन चार तक है, तीन चार दो हज़ार बीस तक, ठीक है। सारा चीज हम लोग यहाँ पे देख चुके हैं दोस्तों। और आप लोग का जो होगा ये इंफॉर्मेशन बहुत ही बेनिफिशियल लगा होगा दोस्तों, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटे के बेल आइकन ऑन करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।